Welcome friend, आपके ही अपने YouTube channel FANTASY CRICKET CLASH में आज हम बात करेंगे जो मुकाबला होने वाला है दिल्ली कैपिटल्स और गुजरात जायंट्स के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में चर्चा करने वाले हैं। साथ में ही दोस्तों आपके लिए पच्चीस हजार का फ्री गिव अवे लेकर आए हैं। गिव अवे कहाँ मिलेगा उसके बारे में भी आपसे चर्चा करने वाले हैं। लेकिन यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन प्रेस कर देना है, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, आपके एक एक लाइक मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपके लाइक करने के पैसे नहीं लगते, लेकिन आपका एक एक लाइक मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात करें यहाँ पर वेन्यू के बारे में तो आप देख सकते हो अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में मुकाबला खेले जाने वाला है दोस्तों, जो कि एक अच्छी बैलेंस विकेट है। बल्लेबाजों के लिए जितनी मदद करेगी साथ में ही उतनी गेंदबाजों के लिए भी करेगी। गेंदबाजों में दोस्तों स्पेशली पेस बॉलर को थोड़ी सी ज़्यादा मदद ये विकेट करती है। और दोस्तों आफ्टर टॉस अपडेट के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, क्योंकि आफ्टर टॉस आपको सभी इन्फॉर्मेशन हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही प्रोवाइड कराई जाती है। तो प्लीज़ आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं अब दोस्तों यहाँ पर वेन्यू के बारे में। तो आप देखोगे सत्तर मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए थर्टी फाइव और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए फोर्टी टू मुकाबले यहाँ पर विन किए। दोस्तों जो टीम टॉस जीतेगी संभवतः आपके लिए पहले गेंदबाजी करती हुई नजर आ जाएगी। बात करें एवरेज एक सौ छियासठ यहाँ पर एवरेज निकल कर आता है, मतलब इससे इंडिकेट होता है कि दोस्तों बल्लेबाजी के लिए विकेट अच्छा है और संभवतः आपको इससे ज़्यादा भी स्कोर देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोनों ही टीमों की दोस्तों बल्लेबाजी स्ट्रॉन्ग है। आप देख सकते हो दिल्ली ने यहाँ पर हाईएस्ट टोटल दिल्ली कैपिटल्स ने बनाया है दो सौ इकतीस रन और दिल्ली कैपिटल्स ने यहाँ पर लोएस्ट स्कोर 66 रन बनाया है। बात करें वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में तो देखोगे आप एक सौ पचास और एक सौ पचास से नीचे इक्कीस बार स्कोर देखने को मिला है, वन फिफ्टी वन सिक्सटी नाइन इक्कीस बार, वन सेवेंटी टू वन एट्टी नाइन बीस बार और वन नाइन्टी एबव आप देखोगे पंद्रह बार स्कोर देखने को मिला है। यदि बात की जाए जो रिसेंट मुकाबले इस वेन्यू पर खेले गए हैं उनके बारे में, तो आप यहाँ पर देखोगे इंडिया का जो मुकाबला खेला गया था साउथ अफ्रीका के खिलाफ, इंडिया ने दो सौ ग्यारह बनाए थे, साउथ अफ्रीका ने दो सौ बारह बनाकर उसे चेस कर लिए थे मात्र उन्नीस दशमलव एक ओवर में। यहाँ पर आप देखोगे पेस बॉलर ने पांच विकेट तो स्पिनर ने दो विकेट यहाँ पर निकाले थे। यहाँ पर आप देखोगे राजस्थान रॉयल्स ने दो सौ बीस बनाए थे और सनराइजर्स हैदराबाद, हैदराबाद एक सौ अड़सठ मात्र बना पाई थी। यहाँ पर पेस बॉलर ने नौ विकेट और स्पिनर ने दो विकेट निकाले थे। यहाँ पर जो अगला मुकाबला हुआ था चेन्नई सुपर किंग्स ने दो सौ अठारह बनाए थे और मुंबई ने दो सौ उन्नीस बनाकर उसे चेस कर लिया था। यहाँ पर भी आप देखोगे पेस बॉलर को आठ विकेट मिले थे तो वहीं स्पिनर को मात्र दो विकेट मिले थे। अगला मुकाबला राजस्थान रॉयल्स ने आप देखोगे एक सौ इकहत्तर बनाए थे निर्धारित बीस ओवर में और एक सौ बहत्तर बनाकर मुंबई ने चेस कर ली थी। यहाँ पर ही पेस बॉलर पाँच विकेट और स्पिनर मात्र दो विकेट। तो आप समझ सकते हो कि पेस बॉलर के आप के आपको डोमिनेशन देखने को मिल सकता है और साथ में दोस्तों स्पिनर थोड़े विकेट जरूर ले जाएंगे मिडिल ओवर्स में, लेकिन पेस बॉलर ज़्यादा इफेक्टिव रहने वाले हैं। और यदि आप नोटिस करोगे यहाँ पर जो रिसेंट के मुकाबले खेले गए हैं चार मुकाबले, इनमें से आप देखोगे तीन मुकाबले सेकंड बल्लेबाजी करते हुए विन किए हैं। तो संभवतः जो टीम टॉस जीतेगी सेकंड बल्लेबाजी करती हुई नजर आ जाएगी। बात करें स्पिनर वर्सेज पेसर्स के बारे में, तो आप यहाँ पर देखोगे स्पिनर को लगभग सैंतालीस परसेंट और पेस बॉलर को लगभग तिरपन परसेंट विकेट मिलते हैं। आप आ, समझ सकते हो कि पेस बॉलर थोड़ा सा ज़्यादा इम्पैक्ट यहाँ पर डालने वाले हैं। बात करें दोस्तों प्लेयर बैटल के बारे में, तो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर बैटल रहेगी ना वो हम आपके लिए दिखाएंगे। सबसे पहले आप देखिए राहुली रासो की। राहुली रासो की आप देख सकते हो राशिद खान के खिलाफ 45 गेंदों में मात्र बत्तीस रन स्कोर किया है और चार बार राशिद खान ने इन्हें आउट किया है। तो एक देखने के लिए आपके लिए बहुत अच्छी राइवलरी मिल सकती है। उसके बाद ओडन स्मिथ आठ गेंदों में बाईस रन, तो एक बार आउट किया है, हालांकि यहाँ पर स्कोर इन्होंने ज़रूर किया है। उसके बाद यदि आप देखोगे तो शुभमन गिल और खलील अहमद। शुभमन गिल का आप देखोगे, शुभमन गिल ने 25 गेंदों में 38 रन स्कोर किया है खलील अहमद की और दो बार खलील अहमद ने आउट किया है। लेकिन वहीं शुभमन गिल चेतन साकरिया को बहुत अच्छा खेलते हैं। जी हाँ दोस्तों, इन्हें बहुत अच्छा खेलते हैं। उसके बाद आप देखोगे हार्दिक पांड्या खलील अहमद, आठ गेंदों में खलील अहमद ने हार्दिक पांड्या को दो बार आउट किया है। वहीं अक्षर पटेल ने भी थोड़ा सा फंसाया है दोस्तों, आप बारह गेंदों में मात्र आठ रन दिए और एक बार आउट इन्होंने किया है। और उसके अलावा दोस्तों जो आप बैटल देखना चाहते हो ना वो आप यहाँ पर देख लीजिएगा। मार्श का देखोगे राशिद खान के खिलाफ बहुत अच्छा खेलते हैं। मिचेल मार्श तैंतीस गेंदों में इकतीस रन किए, हालांकि स्कोर नहीं कर पाए, लेकिन ये आउट भी इन्हें नहीं कर पाए। पृथ्वी शॉ ये थोड़ा स्ट्रगल करते हुए नजर आ रहा है। पृथ्वी शॉ का आप देखोगे जयंत यादव तो खेलेंगे नहीं, राशिद खान के खिलाफ चौदह गेंदों में बाईस रन स्कोर किया है, तो एक बार राशिद खान ने इन्हें आउट भी किया है। उसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर डेविड वार्नर की राइवलरी देख सकते हो। David Warner to Alzarri Joseph, क्योंकि ओडन स्मिथ तो नहीं खेलेंगे लगभग 90 परसेंट, फिर भी आप एक बार देख लीजिएगा। अल्जारी जोसेफ की सात गेंदों में नौ रन स्कोर किया और एक बार आउट किया है। तो दोस्तों एक कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर बैटल है, आप यहाँ पर देख भी सकते हो या स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अब बात करें हेड टू हेड मैच के बारे में, एक मुकाबला खेला गया है, वो भी गुजरात जायंट्स ने विन किया है। यहाँ पर आप देखोगे शुभमन गिल चौरासी रन, हार्दिक पांड्या इकतीस प्लस एक विकेट, उसके बाद डेविड मिलर बीस रन, मोहम्मद शमी को दो विकेट मिले और राशिद खान को एक विकेट यहाँ पर मिला था। उसके बाद यदि आप दिल्ली का देखोगे तो ललित यादव ने यहाँ पर पच्चीस रन, रोवमैन पॉवेल बीस रन, मुस्तफिजुर को तीन विकेट मिली थी। इस मुकाबले में मुस्तफिजुर शायद खेलते हुए नजर आपके लिए आ सकते हैं, लेकिन किसकी जगह खेलेंगे तो अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर करूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ पर खलील अहमद दो wicket, Kuldeep Yadav चौदह रन प्लस एक विकेट, तो ये कुछ आपके लिए टॉप स्कोरर इस मुकाबले के रहे थे। बात करें दोस्तों प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस और वेन्यू पर और हेड टू हेड, आप यहाँ पर देखोगे शुभमन गिल जो कि तिहत्तर रन का स्कोर इन्होंने लास्ट में मुकाबले में तिरसठ रन सिक्सटी थ्री रन का स्कोर किया था और शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। शुभमन गिल को आप डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड बात करें दस मुकाबलों में दो सौ बावन रन है और पैंतीस का एवरेज है, तीन सौ बावन रन है, स्ट्राइक रेट एक सौ उनतीस का है। तो समझ सकते हो आप हेड टू हेड भी इनका अच्छा रिकॉर्ड है। वहीं वेन्यू पर दो मुकाबलों में इकतालीस रन इन्होंने किया है। रिद्धिमान शाह लास्ट मुकाबले में बाईस रन का स्कोर किया और दोस्तों एक कीपिंग से भी आपके लिए कम से कम एक से दो कैच पकड़कर तो देने वाले हैं। आप देखोगे हेड टू हेड में 18 मुकाबलों में दो सौ छप्पन रन, बत्तीस का एवरेज इनका भी है, एक सौ चौंतीस का स्ट्राइक रेट। लेकिन वेन्यू पर इतने अच्छे कुछ खास इनके विजुअल्स नहीं है। उसके बाद बात करें साई सुदर्शन, आ, दोस्तों बाईस रन, बहुत अच्छे प्लेयर हैं, एक्स फैक्टर के रूप में आए थे बल्लेबाजी करने के लिए। केन विलियमसन बाहर हुए थे, एक्स फैक्टर के रूप में ये आए थे। अब एक्चुअल बारह प्लेयर खेलते हैं, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। यहाँ पर हार्दिक पांड्या, हार्दिक पांड्या ज़्यादा कुछ तो नहीं कर पाए लास्ट मुकाबले में, लेकिन दोस्तों कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की बहुत शानदार चॉइस है। आप चाहो इन्हें कैप्टन बना सकते हो अपने स्मॉल लीग की टीम में, लेकिन इनके साथ वाइस कैप्टन कैसे बनाओगे वो भी हम आपके लिए बता देंगे। हेड टू हेड में पंद्रह मुकाबले इन्होंने खेले हैं, दो सौ नौ रन बनाए, उन्नीस का एवरेज, एक सौ सैंतीस का स्ट्राइक रेट है। वहीं पंद्रह मुकाबलों में विकेट इन्हें मात्र छः मिले हैं। वेन्यू पर भी देखोगे आप यहाँ पर एक सौ छह रन बनाए सात मुकाबलों में और दो विकेट भी इन्होंने चटकाए। तो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद Vijay Shankar, Vijay Shankar last IPL season तो इनका बहुत जोर से फ्लॉप रहा था दोस्तों, इस आईपीएल में क्या कर पाएंगे। हालांकि लास्ट मुकाबले में स्टार्ट मिला सत्ताईस रन का, लेकिन उसे बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए। सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करना। उसके बाद राहुल तेवतिया, आप देखोगे लास्ट मुकाबले में पंद्रह रन प्लस जीरो विकेट। हालांकि लास्ट मुकाबले में बल्लेबाजी इन्होंने अच्छी की, लास्ट ओवर में तब दस बारह रन चाहिए रहे थे ना, तब अच्छी खासी इन्होंने हिटिंग आकर की थी। यहाँ पर इनका देखोगे पांच मुकाबलों में हेड टू हेड चौरानवे रन है, तेईस का एवरेज, एक सौ आठ स्ट्राइक रेट और पांच मुकाबलों में दो विकेट भी है। भैया यदि वेन्यू पर बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो आ, कि छः मुकाबलों में चालीस रन, एवरेज भी चालीस, मतलब एक मुकाबले में ही बल्लेबाजी आई उसमें ही इन्होंने चालीस का स्कोर किया और छः मुकाबलों में दो विकेट। तो आप समझ सकते हो कि आपको ग्रैंड लीग की इंपॉर्टेंट चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करना। राशिद खान एक grand league plus small league दोनों में ही आपके लिए अच्छी चॉइस है। और दोस्तों इन्हें बॉलिंग करने के लिए विकेट की जरूरत नहीं पड़ती है, इस बात को आप याद रखकर चलिएगा। राशिद खान का आप देखोगे तो आ, दो विकेट चटकाए लास्ट मुकाबले में और दस रन भी इंपोर्टेंट बनाए। उस यहाँ पर आप देखोगे हेड टू हेड तेरह मुकाबलों में सोलह विकेट है। वेन्यू पर भी आप देखोगे तो पांच मुकाबलों में पांच विकेट है, इंपोर्टेंट प्लेयर है, नोट कर लीजिएगा। स्मॉल लीग के हिसाब साई किशोर इतने इंपोर्टेंट नहीं है। अल्जारी जोसेफ, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, दो विकेट चटका, डेथ ओवर में ज़्यादा गेंदबाजी करते हुए नजर ये आ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, और विकेट भी ये लगभग ऑलमोस्ट चटकाते हैं। जोशुआ लिटिल शुरुआत में गेंदबाजी करेंगे मोहम्मद शमी के साथ, एक विकेट इन्होंने शुरुआत में चटकाया, लेकिन गेंदबाज शानदार है। उसके बाद मोहम्मद शमी आप देखोगे दो विकेट चटकाए इन्होंने, हेड टू हेड में सात मुकाबलों में दस विकेट चटकाए हैं। और वेन्यू पर भी दोस्तों पंद्रह मैच में सात विकेट, वेन्यू पर इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन हेड टू हेड में काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकते हैं प्लेयर। जी हाँ दोस्तों, हेड टू हेड में काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर ही हो सकते हैं। यहाँ पर कोई भी चेंजेस होगा तो अपडेट मैं आपके लिए टेलीग्राम पर दूंगा। यश दयाल, केन विलियमसन या मैथ्यू वेड में कोई भी खेलता है तो अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिलने वाली है। अब बात करें डीसी के बारे में तो इनका देखोगे डेविड वार्नर, डेविड वार्नर आप देखोगे छप्पन रन लास्ट मुकाबले में बनाए और दोस्तों थोड़ा स्लो स्टार्ट इन्हें मिला था। प्लेयर बहुत अच्छे हैं, हेड टू हेड में इनका मत जाइएगा क्योंकि एक ही मुकाबला खेला है हेड टू हेड इनके अगेंस्ट, और वो मैंने आपके लिए पूरा डिस्कस उसका डिटेल से Scorecard कर ही दिया है। यहाँ पर वेन्यू पर आप देखोगे सत्ताईस मुकाबलों में सात सौ इक्कीस रन है, एवरेज भी इनका अच्छा है एक सौ बाईस का, सॉरी बत्तीस का, और स्ट्राइक रेट भी एक अच्छा है। इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, हार्दिक पांड्या के साथ, साथ आप इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। उसके बाद पृथ्वी शॉ बारह रन उन्होंने बनाए थे लास्ट मुकाबले में, चौदह मुकाबलों में तीन सौ चौंसठ रन, बत्तीस का एवरेज इनका भी एक सौ तैंतालीस का स्ट्राइक रेट है। पृथ्वी शॉ बहुत डिस्ट्रक्टिव बल्लेबाज हैं दोस्तों, आप इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अपनी ग्रैंड लीग की टीम में दे सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ग्रैंड लीग की टीम में आप इन्हें अपनी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। उसके बाद बात की जाए मिचेल मार्श की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। आप बिल्कुल डेफिनेटली इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन अपनी टीम में बना सकते हो, चाहे वो स्मॉल लीग की हो या फिर दोस्तों ग्रैंड लीग की हो। आ, जीरो रन इन्होंने लास्ट मुकाबले में बनाए थे। हेड टू हेड में दोस्तों सैंतीस रन इन्होंने जरूर बनाए। सरफराज खान एक आ, दोस्तों लास्ट मुकाबले में आ, कुछ नहीं कर पाए थे। राहुल रॉसो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। आप देखोगे तीस रन इन्होंने बनाए थे, शानदार प्लेयर हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और इस वेन्यू पर भी एक शतक ये लगा चुके हैं, तो राहुल रॉसो को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। रामन पॉवेल मात्र एक रन बना पाए थे, ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करना। उसके बाद अमन अमन हाकिम खान पांच रन इन्होंने बनाए थे, ये भी ग्रैंड लीग की चॉइस है। अक्षर पटेल, आप इन्हें अपने स्मॉल लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों इनके टैलेंट का टीम यूटिलाइज ही नहीं कर पा रही है, इन्हें टॉप ऑर्डर में भेजिए भाई, अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं। टॉप ऑर्डर में आप इन्हें बल्लेबाजी एक बार करा कर तो देखिएगा, काफ़ी शानदार प्लेयर है। वेन्यू पर भी आप देखोगे आ, तो एक सौ पंचानवे रन है, उनतालीस के एवरेज से एक सोलह का स्ट्राइक रेट, साथ में ही आठ विकेट भी हैं। कुलदीप यादव लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला और दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर आपके लिए हो सकते हैं। उसके बाद चेतन साकरिया शुरुआत में गेंदबाजी करेंगे और डेथ ओवर में गेंदबाजी करने वाले हैं, तो चेतन साकरिया को आप अपनी टीम में डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे खलील अहमद, आ, दोस्तों दो विकेट इन्होंने भी चटकाए थे और मुकेश कुमार को यहाँ पर कोई विकेट नहीं मिला था। जी हाँ दोस्तों, मुकेश कुमार को कोई विकेट नहीं मिला था। तो बॉलिंग के बारे में और मैं थोड़ा डिटेल से बता देता हूँ।
कुलदीप यादव, अक्षर पटेल मिडिल ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। चेतन सकरिया और खलील अहमद शुरुआत में गेंदबाजी करेंगे। वहीं आपके लिए मुकेश कुमार डेथ ओवर में गेंदबाजी कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, चेतन साकरिया लगभग एक ओवर डेथ ओवर में करेंगे। उसके बाद खलील अहमद लगभग एक ओवर ये भी अपना डेथ ओवर में करने वाले हैं। तो ये कुछ दोस्तों आ, इनकी गेंदबाजी का लेखा जोखा है। अब हम बात करते हैं फ्री गिव अवे और हमारी टीम के बारे में। तो दोस्तों आपके लिए free give away my fab eleven पर रखा गया है पच्चीस हज़ार का। उसके थ्रू आप लिंक के थ्रू फ्री गिव अवे ज्वाइन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये फ्री गिव अवे की लिंक है। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। यदि आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया हो, My Fab11 download कर लीजिएगा। आपको डाउनलोड कर कर राज वन टू थ्री कोड डालना है। राज वन टू थ्री कोड डालोगे, हमारी तरफ से सौ रुपये का कैश बोनस आ जाएगा और साथ में ही आप पच्चीस हज़ार का फ्री गिव अवे भी ज्वाइन कर सकते हो। तो आप एक बार ज़रूर My Fab11 try कर कर देख सकते हो। तो चलिए बात करते हैं अब हम यहाँ पर हमारी टीम के बारे में। टीम के बारे में चर्चा करें उससे पहले दोस्तों, यदि आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस सभी आपके लिए वहीं मिलने वाला है और फ्री गिव अवे भी आपके लिए वहीं पर मिलने वाला है। तो आप यहाँ पर देखोगे विकेट कीपिंग सेक्शन में रिद्धिमान साहा को ट्राई किया है। हालांकि आप सरफराज को ट्राई कर सकते हो, डोमेस्टिक में अभी रिसेंटली अच्छा कर कर आए हैं। उसके बाद शुभमन गिल है, डेविड वार्नर है, पृथ्वी शॉ और राहुल रासो को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है। बात करें हार्दिक पांड्या को ऑलराउंडर सेक्शन में, जो कि मेरे कैप्टन रहने वाले हैं, और मिचेल मार्श मेरे वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। उसके बाद अक्षर पटेल हैं। यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में आप देखोगे तो राशिद खान, मोहम्मद शमी और अल्जारी जोसेफ। हालांकि मेरे पास अभी दिल्ली का एक भी बॉलर नहीं है, लेकिन मैं दिल्ली का एक आध बॉलर ट्राई करूंगा, कोई चेंजेस करूंगा, अपडेट मैं टेलीग्राम पर कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों आपके पास कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन कौन कौन है, शुभमन गिल है और डेविड वार्नर, दोनों ही अच्छे ऑप्शन है दोस्तों। और जो फाइनल टीम आएगी ना आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर आएगी, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।